पूरा हफता काम करने के बाद में, हमको इंतजार होता है वीकेंड का यानिकि सण्डे का ताकि उस दिन हम अपनी मर्जी से उत पाएं, मर्जी का खाई पाएं, मर्जी के एक्सरसाइज कर पाएं, मर्जी की मूवी या टीवी शोः देख पाएं, और अपनी फैμंली के साथ spend कर पाएं लेकिन कुछ लोगों के लिए यही Sunday काफी ज़्यादा headache बरा होता है इसको बोलते हैं हम लोग Sunday headache इसको weekend headache भी का जाता है और let down headache भी का जाता है यह specific type का headache होता है जो आम तोर पर weekend पर ही होता है और खास उसे Sunday को होता है इसका एक खास pattern होता है यह बार बार recurrent pattern से होता है यानि कि यह Sunday को ही होता है weekend पर ही होता है और इसमें जो headache होता है वो खास तोर से सुबह शुनुव होता है और कुछ घंटों तक रह सकता है और कुछ लोगों में तो पूरे दिन तक रह सकता है जब उन से पूछा जाए कि आपको किस तरह का दर्द हो रहा है तो उनकी explanation कि मुझे लगता है कि मेरे सर को किसे ने जोर से पकड़ लिया है या इसके अंदर कोई कुछ चीज चुबह रहा है या कुछ अथोड़ों की तरह मेरे सर के पर मारा जा रहा है इस तरह की उनकी feeling होती है इस headache के बारे में एक्जेक्ट कॉर्ट संडे हैडेक का अभी तक पूरी तरह से understood नहीं है लेकिन कई सारे factors हैं जिनको समझा गया है पढ़ा गया है देखा गया है जिसके basis पर ये पाया गया कि इन factors की वज़े से संडे हैडेक होता है सबसे पहला factor है stress stress किसी भी तरह के हैडेक में काफ़ी ज़्यादा significant बहुत important component होता है और पूरे week days में हम लोग बहुत सारा काम कर रहे होता है जिसकी वज़े से हमारी body में stress level बढ़ रहा होता है और उसकी वज़े से stress hormones का भी level बढ़ता है क्योंकि body stress hormone इसली निकालती है ताकि उस stress को अच्छे से combat कर पाए और हम लोग beat कर पाए और जिसकी वज़े से muscle tension बढ़ती है और muscles में tightness होती है लेकिन जब weekend आता है तो हमारे को किसी भी तरह का stress नहीं होता यानि कि stress reduce हो जाता है तो body experience करती है एक दम से stress hormone की level को नीचे जाने वाले level को feel करती है और जब यह stress hormone बिलकुल नीचे जा रही होता है तो body rebound करती है और इसी rebound की विज़े से हमको trigger होता है headache जिसको Sunday headache का आ जाता है नमबर टू पे आता है sleep pattern पूरा हपता तो हम लोग सुबह उठके अपने office की तरफ भागते हैं और हो सकता है कई बार रात को भी डंच से sleep नहीं नहीं होती है यह हमारा pattern बना होता है लेकिन Sunday को हम चाहता है कि थोड़ा सा ज़ादा जी लेते हैं थोड़ा सा ज़ादा सो ले होता है और जिसकी विज़े से हमारा sleep wake cycle जिसको हम लोग social jet link भी कहता है वो तूट जाता है और उसकी विज़े से कुछ neurotransmitters और कुछ hormones खास और से serotonin के लेवल में उपर नीचे का बदला हो जाता है और जिसकी विज़े से Sunday headache या headache develop होना शुरू हो जाता है हम पूरा हपता पूरा हपता अपने काम को alertness और focus तरीके से करने के लिए caffeine का काफी ज्यादा इस्तमाल करते हैं आज काफी ज्यादा इस्तमाल होता है ताकि लोग stay रहे focus रहें और alert रहें लेकिन जब हम लोग weekend आता है तो यह हमारा caffeine के habit है यह abruptly change हो जाती है और इसकी विज़े से कई लोगो को call करने के लिए और weekend पे हमारा routine life change हो जाता है जिसकी वज़े से काफी लोगों का water intake भी कम हो जाता है और Saturday जो उससे पहले रात गया है उस टाइम पे भी लोग alcohol भी इस्तमाल करते हैं ताकि वो थोड़ा relax फिल करे लेकिन उसकी विज़े से भी dehydration होता है और उसकी विज़े जैसे सुबह संडे को काफी ज्यादा headache feel होता है लोगों को diet हम लोग routine नी जो उनके हमारी habit होती है पूरा जो हफता हम खाते हैं उसमें जैसे कि कभी खाना मिस कर दिया या अलग तरह का food खाया उससे क्याता है कि blood sugar के level को जो है हमारी body adapt कर रही होती है लेकिन हमारा जो weekend होता है वह बिल्कुल अलग तरह का हमारे diet pattern होता है हम अलग तरह के food items खाते हैं ज्यादा amount खाते हैं heavy diet लेते हैं और जिसकी विज़े से blood sugar के liver में काफी ज्यादा fluctuation जाती है और उसकी विज़े से headache होता है second last है इसमें eye strain यानि कि जब हमारा Sunday होता है तो हमको लगता है आज मैं य जाता है यानि कि screen time बढ़ता है हमको eye strain होता है जिसकी विज़े से headache development होती है last होता है physical activity पूरा हफता हम लोग दोड़ दूप में बागे दे दोड़े रहते हैं तो हमको exercise करनेगा उतना मौका नहीं मिलता है बहुत सारे लोगों को और हम लोग अपनी routine life में उतना time नहीं दे हैं बहुत सारे लोग लेकिन जब संडे आता है तो कई बार लोग ज़्यादा physical activity में वोल आते हैं जिसकी वज़े से physical exertion होती है और होता है आपको headache सो यह factors थे जिनकी वज़े से हमें headache होता है अब बात करेंगे कैसे इसको prevent करना है और कैसे इसका treatment करना है तो इसका simple prevention है कि ज problem लग रही है तो उसको overall change करिए एक दम से संडे वाले दिन आप अपने आपको पूरी तरह से change मत किजिए तो यह आपको प्रोशानी जो है काफी कम हो जाएगी अब इस लिस्ट में अगर बात करें तो सबसे पहला आएगा आपको sleep schedule है वह आपको change नहीं करना week days की तरह maintain जैसे भी कम हो जाते हैं कैफीन और बहुत ज़्यादा excess amount में कैफीन अच्छी नहीं होती है अगर कैफीन आप change करना भी चाते तो पूरे life में ही आप अपने पैटम इसको change करें चाहिए चाहिए weekend अच्छे week days है एकदम से अब्रप्टनी चेंज मत कीजिए stress को manage करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पहले आप week days पे आपको काफी stress है और एकदम से stress परी है सब्सक्राइब अपनी लाइफ में breathing exercise meditation और योगा इन सब को जगह दीजिए और weekend पे इस चीज़ों करते रहे है तो प्रोशानी कम होगी regular balanced meal खाना चाहिए week days पे भी weekend पे एकदम से अब्रप्टनी चेंज मत कीजिए ताकि आपका blood sugar जो है वो fluctuate करने के विज़े stable रहे है fluctuating blood sugar is more dangerous than the high blood sugar so अगला है कि break लेते रहे स्क्रीन पे अगर आप अपनी प्रसंदेशा मुवी देख रहे हैं या स्क्रीन टाइम आपका बढ़ रहा है तो ब्रेक लेते रहे है इसके लिए रूल है 20-20-20 यानि कि हर 20 मिनट के बादे 20 मिनट 20 feet की दूरी पे कोई चीज़ है उसको 20 सेकंड त कि यह सदन चेंज इन एक्सराइज रूटीन काफी डेंजरस है और यही चेंज यही चेंज जो यही बदलाव जो है कई तरह कि जो प्रोब्लम आप बड़े बड़े सेलिबरेटी जरूंसा में देख रहे हैं एक दम से जो लाइफ शाल में काफी ज़्यादा चेंज है वो क सपतिर प्रिस्क्रिप्शन मेडीकेशन की या फिर किसी तरह का आल्टरनेव determin management आपका demokrat रपी से किया जा सके सो यथा संडे एयाट I believe कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक करो, शेर करो, सब्सक्राइब करो, जो दिल करता हो वो करो, लेकिन संडे को पनी लाइफ बैसी जिवो, जैसे वीकेंड पे जीते हो, फैमिली के साइट टाइम स्पेंड करो, और अपनी स्ट्रेस को मैनेज करो, और एक्सरसाइज जो है, पूर एग्निरल ने करो, और हाइडर्शन मैंटेन रखो, समय पर सो, समय पर उठो, तेंक यू सो मच, लव यू ओल,